Bhindi की सीज़न चालू हो गई है एंड we love bhindi. तो आज मानसी ने रोटी और आमरस बनाया था और मैंने बनाया था भिंडी की सब्ज़ी। तो सबसे पहले मैंने क्यूब शेप में कुछ प्याज काट के उसको फ्राई करके अलग रख दिया और फिर भिंडी भून लिए, नमक, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर डाल के। और बाद में उसी तेल में थोड़ा सा जीरा और हींग डाला और जीरा चटकने के बाद उसमें लहसुन, मिर्ची और अनियन डाल के उसको भूनने के लिए रख दिया। और प्याज का कलर थोड़ा ब्राउन हो जाने के बाद उसमें मैंने टमाटर डाले, थोड़े मसाले डाले जैसे कि नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर jeera powder और हमारे पास dhania powder नहीं था तो मैंने kitchen King मसाले डाल दिए क्योंकि उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो मसाले थोड़े से भून लिए मैंने, थोड़ा सा पानी डाल के और मसाले अच्छे से भून जाने के बाद मैंने उतना पानी डाला जितना मेरे को ग्रेवी चाहिए था। और उसके बाद हमने उसमें पहले से भुना हुआ भिंडी और प्याज ऐड कर दिए और फिर थोड़ा सा पकने रख दिया उसको। और लास्ट में हमने garam masala powder ऐड किया और हमने वो इंग्रेडिएंट ऐड किया जिसके बिना हम ऑलमोस्ट कोई भी सब्ज़ी नहीं बनाते, धनिया पत्ता। तो धनिया पत्ता डाल देने के बाद थोड़ा देर तक रखा और उसके बाद हमने सर्व किया। और सब्ज़ी अच्छी बनी थी और रोटी भी काफ़ी नरम बनी थी जो मानसी ने घी से बनाया था। तो we enjoy our dinner and thanks for watching.